और और एक कार फिर से भारत मत की बार्शीक राज मीधिके नियांता भारत के घौरोश माननीत प्रधान मंत्री नरंग्रमादी जी का घाजीपुर की भीर बल्धानियों की धर्तिपार हिर्दय से स्वागत करते हुए और विनंदन करते हुए मैं मैं आमंत्रिक करना चाहता हूं उच्वादन के लिए ऐसा ही अगा पिस्वार्येश्म और आति हासिक छड़े मादनी अधर्धान मंत्री नरंग्रमादी जी अब जाए लाए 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 ल भारत माता के जार। की गाजी फोर्ड राजा गाजी का नगरी हाँ महर्शी विश्वामित्ना आउरी यमदगी खुशी कभी ठाकी हाँ महार कुशान लेता च्वामी सारजान सरस्वतीजी यही गाजीपुर में पायादा भईलाई कि देश का आजवाजी खाते दाक्तर फुजन राय समीर आंट शहीर यही धर्ती पेक पुर्वानी अठाना अगस्केट है कि पाकिस्तान का घुमान चूर करे वाला विर अग्जल हमीद भीर यहीं धर्ती के सकुधा यह प्रभीत धर्ती के हम नमें तरत्मानी यहीं धर्ती पार एक ही गाउं से पाँज हजार से जादा जवाब देश का सेडा में भी देश का रक्षा खाती काम करेगा कि धर्ती के बार वैयर नमाद केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी देश के देवे मंत्री स्रिमान सुरेश प्रभुजी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी और इसी धर्ती के संता श्रिमान मनोध श्रिमाजी हमारे वरिश्ट देता स्रिहों जी मातूर प्रदेश भार के जंता पार्टे के नौदवान अध्यक्ष और लगाता मुस्कराने वाल अध्यक्ष स्रिमान केशो परदेश मौरिया केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी दाक्तर महेंदरनाथ प्रणे सांसाथ स्रीमान केपी सी सांसाथ स्रीमान हरी राजबार केवर में मंत्री परिशन नमारे सांथी स्रीमती अनुक्रियाजी पते सांसाथ स्रीमान भाग सी जी कुत्रप देव विदान जुवाबे बाजबा विदायगर के नेता सिमान सुलेश खन्ना जी बाजबा के छेत्री अध्यक्षा सिमान लक्षम आचाय जी बाजबा के राटि महासची सिमान स्वतंत्र देव सी जी बाटपा मैरा मुर्ता की रणके देख्षा श्रीमती स्वाती सीजी विदान परिशेश सदस्या, स्रिमान विदारनाप्ची जी, विदान सबाय सदस्या, स्रिमान उपेंगरत निवारी जी, विदान परिशेश सदस्या, स्रिमान विशार जी, बाइट पाक शेत्की उपाग देक्षा, स्रिमान कुष्ट बिहारी नाइजी, बाइट पाइट जी और विशाल संधाय में पढ़ाने हुए गाजीपूर की गरजना पुराय बेस पढ़ाने बाए है भाई यो और बहनो भाई यो बहनो ये मेरा सोभाग्य है कि मुझे दो साल में दूसरी बार गाजीपूर के लोगों के आशिरवाद लेने का सोभाग्य मिला आपके दर्शन करने का मुझे अउसर मिला भाई यो बहनो 2014 में जब चुनाओ चरम सीमा पर था मतदान की तयारियां चल रही थी और नव मई को मैं गाजी पुर आया था और मैंने कहा था मुझे पर भरोसा करो मैंने कहा था मेरा छोटा भाई चुनाओ लड़ रहा है भाई यो बहनो आप लोगों ने जो प्यार दिया आप लोगों ने मेरे शब्द पर जो भरोसा किया और आप ने न सिर्फ गाजी पुर से मनो सिना दिये है लेकिन पूरे हिंदुस्तान ने भाई हिंदुस्तान के निर्मान का एक बहुत बड़ी मजबूत नीव रखने का काम किछले लोग सभा के चुनाओं में किया अगर उत्तर प्रदेश 2014 के चुनाओं में पूर्णा बहुमत वाली सरकार बनाने में मदद न करता तो भाईो भहनो न कोई ब्रस्टाचारियों को चिनता होती न काले धन वालों को चिनता होती यह आपके वोट की ताकत है कि गरीब चैन की निंद सो रहा है और अमीर निंद की गोलियां खरीदने के लिए बाजार में बाजार में चक्कर काट रहा है यह आपके वोट की ताकत है यह आपने जो समर्थन दिया उसका कारण है भाई यो भेनो मनो जी आप बैठिए बैठिए आप गाजीपूर के लोगों की गरजना देश को सुनने दिजिए मैं आपका प्यार मेरे सरांखों पर मेरे प्यारे भाई यो बैनो मेरे सरांखों और मैंने बाजा किया था आप जो मुझे प्यार दे रहे हैं आप जो इस तड़ी धूप में तप रहे हैं मैं विक्यास करके ब्याज समित लोटाऊंगा मैंने कहा था गोड़कपूर में फर्टिलाइजर का कार खाना कोई सोच भी नहीं सकता था कि दुबारा इस लाश में भी जान आ सकती हैं हमने उसको जिन्दा करने का काम कर दिया है यहां के किसानों का भाग के बदलने के पुर्वांचल का विक्ति बिमार होता था तो उसे पता नहीं चलता था कहां जाओं कैसे जाओं इलाज कहां करवाओं यह पुर्वांचल को एम्स दे करके मैंने यहां के गरीबों की बिमारी की भी चिंता करने का काम इमानदारी के साथ किया है मेरे भागे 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 नाइन टीन सिक्स्टी टू उन्नी सो बासाथ पंडित नहरो भारत के पहले प्रधान मंत्री आज उनकी जन्म जैंती है उत्तर प्रधेश से अनेग प्रधान मंत्री मिले देश को पंडित नहरो पहले प्रधान मंत्री से उस समय यही से लोग सभा के सदश्य शिमान विश्वनाजी उन्होंने संसद में खड़े हो करके बाशन किया था विश्वनाजी ने बाशन करते हुए उनकी आँखों में से आँसू की धारा बेरे और विश्वनाजी ने कहा था कि पंडित जी आप उत्तर प्रधेश से चुन करके आए हो आप उत्तर प्रधेश से प्रधान मंत्री के पतपत पहुँचे हो लेकिन उसी उत्तर प्रधेश में एक पुर्वांचल है यह पुर्वी उत्तर प्रधेश है वहां गरीबी इतनी भयानत है किहां के लोग गोबर में से गेहु के दाने चुन चुन करके निकाल करके धो करके अपना पेड भरते हैं प्रधान मंत्री जी ये भाशन 1962 में पंडित नहरू के सामने गाजी पूर के सांसाथ विश्वनात पताप जी ने किया भाई यो बहनो तब पूरी सांसाथ की आँख में आशू थे हर कोई इस परिस्टिती का बयान सुन करके हील गया था और तब जाकर के पंडित नहरू जी ने एक पटेल कमिटी बनाई थी वे पटेल गुजरात से थे हम पटेल था उनकी एक कमिटी बनाई थी उस कमिटी ने रिपोर्ट दिया था इस इलाके की भलाई के लिए क्या क्या करना भायो बहनो पंडित जी चले गए उसके बाद जो भी प्रदान मंत्री आये चले गए मैं उत्तर प्रदेश से नववा नंबर का प्रदान मंत्री हूँ नववा मेरे पहले आठा गए भायो बहनो वो रिपोर्ट दिब्बे में बंद्रा कुछ नहीं हुआ भायो बहनो आज मैंने 14 नवेंबर जान बुझ करके चुनी है यहां आने की क्योंकि पंडित जी के जन्मे दिन पर देश को गुमराख करने वाले लोगों को पता चले कि 62 में जो बात हुई थी 2016 में मेरे आने तक आपने उस पर नजर नहीं की थी और इसलिए पंडित जी आपकी आत्मा जहां भी हो पंडित जी आपकी आत्मा जहां भी हो 1922 में इन गरीब लोगों के लिए उनकी आशा पेछाओं को कागजों की फाइल में दबोच करके आप चले गए भले आप चले गए आपका गल भले ही मुझे गालिया देता हो आपके दल के नेता आपके परिवार के नेता मुझ पर जुठे जुठे आरोप लगाते हो तो भी पंडिक जी आपके जन्वदिन पर ही वो अधूरा काम आज में पूरा करने की शुरुआत कर रहा है पंडिक जी आपको ऐसी सथ धांग ली इससे पहले किसी ने नहीं दी होगी जो आज उत्तर प्रदेश का एक एंपी आपको दे रहा है भाई यो बहनो बहा सच में कहा गया था कि गंगाजी पर पूल बना करके एक रेल की पट्री डाल दी जाए ताकि इस इस इलाके को विकास का आउसर पैदा हो भाई यो भनो सरकारे आई गई नेता आए गए सभाए हुई तालिया बजी बोट बटोरे लेकिन मा गंगा को पार करने के लिए कोई व्यवस्ता नहीं है आज मुझे खुसी है और मैं मनो सिहां जी को सुरेश प्रभू जी को भारत के रेल विभाग को रदेश से अभिनंदन करता हूँ कि आज अभी थोड़ी देर पहले सरकार के कारकम में मुझे उसका सिलान न्यास करने का आउसर मिला है और आपने तीवी पे देखा होगा काम शुरू हो गया अभी आपको परदे पर दिखाया होगा काम शुरू हो गया और भाईयो भेनो समय सिवा में मैं काम पूरा करके रहूंगा ये भी मैं आपको बताता है भाईयो भेनो यहां के मेरे किसान भाई भेन एक जमाना था आप कनोज से भी अच्छे इत्र की पदावर करते थे साब चला गया मुझे दुबारा वो रोनक लानी है मेरे किसानों की जिन्दगी में एक नई ताकत पदा करनी है यहां जो सब्जी पदा होती है उत्तम प्रकार की सब्जी पदा होती है मा गंगा की कृपा से उस पे एक विशिश्चन स्वाद होता है अगर उसको पहुंचाने का प्रबंद हो जाए बिगरने से बचाने की समालने की व्यवस्ता हो जाए तो बंगाल और आशाम तक यहां की सब्जी खाने के लिए लोग लालाई थे यहां के किसान को वो वहां से पैसा देने को त्यार है हमने एक व्यवस्ता की है पैरिशेवल गूर के लिए जहां ये आप सुरक्षित अपनी पैदावर रख सकते हैं बिगटने से बचा सकते हैं और सही दाम मिलने पर आप उससों बाजार में बेच सकते हो मेरे किसान का कोई शोशन न कर पाए इसकी विवस्ता की है भाई यो भेनो प्रदान मंत्री फसल विवायोजना पहली बार हिंदुस्तान के किसानों को हमने ऐसी प्रदान मंत्री फसल विवायोजना दिया है जिस फसल विवायोजना के द्वारा मेरे प्यारे भाई यो भेनों किसान बहुत ही मामुली पैसों से मामुली चाई कोफी का खर्चा निकाले उतने पैसों से वो अपना फसल विमा ले सकता है और बाकी जो रकम भरनी है वो सरकार भरेगी और किसान अपनी पैदावर्ग पे मान लिजे कोई प्राकुनितिक आपदा आ गई फसल वोई है तैयार होने की तैयारी है बारिज आ गई ओले गिर गए तबाह हो गया मेरे किसान भाईयो भेनों आपको इसका पैसा मिलेगा इसकी बिमा योजनाम ने लागू की है इतना ही नहीं आपकी फसल तैयार हो गई कटाई हो गई खेत में धेर पड़ा है अभी ट्रेक्टर आना बाकी है बाजार में जाना है सब कुछ तैयार हो गया और अचानक ओले गिर गए अचानक बारिज आ गई कटाई होने के बाद कोई देखने को तैयार नहीं होता था हमने ऐसी फसल बिमा योजनाम लागू की है कि कटाई के बाद पंदरा दिन तक अगर खेत में उसका धेर पड़ा है पैदावर का और कोई नुक्षान हो गया तो भी मेरे किसान को बिमा का पैसा मिलेगा ये काम हम है इतना ही नहीं मेरे भाई ये बेहनों कभी कभार हम थाय करता है कि मैं जून में भूआई करेंगे बारिस आएगी नहीं आई बुवाई नहीं कर पाए फिर पंदरा दिन इंतजार किया बारिस नहीं आई बुवाई नहीं कर पाए फिर महिना इंतजार किया बारिस नहीं आई बुवाई नहीं हुई अब मुझे बताईए, जून, जुलाइ, अगस्ट कबुवाई नहीं होगी तो वो बिचारा किशान की बुवाई भी नहीं कर पाएगा फसल पैदा होने का तो सवाल ही नहीं है और फसल का बरबाद होने का तो कारण ही नहीं है किसान का खेत ऐसा ही सुखा पड़ा हुआ है ऐसे समय किसान क्या करेगा पहली बार ऐसी फसल बिमा योजना हम लाए है कि अगर प्राकुर्दी कारण से किसान बुआ ही नहीं कर पाया तो भी हिसाब लगा करके उसको फसल बिमा का पैसा दिया जाएगा ता कि मेरे किसान को कभी मुसीबत जheiroली ने पड़े भायो भेनों ये सरकार गाउं के लिए है गरीब के लिए है किसान के लिए है मेरे प्यारे भायो भेनो हिंदुस्तान में दनकी कोई कमी नहीं है लेकिन दन कहाँ पड़ा है वो समस्या है जहां होना चाहिए वहां नहीं है जहां नहीं होना चाहिए वहां धेर लगे है मुझे बताओ भाईयो बेनो 2014 में 9 मैं को मेहां आया था मैंने आपको वादा किया था कि जो ब्रस्टाचार चल रहा है मैं इस ब्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ूंगा मैंने कहा तक नहीं कहा था आपने मेरी बात को सुना था कि नहीं सुना था आपने मुझे ब्रस्ताचार के खिलाब लड़ाई लड़ने के लिए प्रदान मंत्री बनाया कर नहीं बनाया मुझे बताईए आपने जो मुझे कहा वो मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए अगर मैं 500 रुपिये की नोट बंद करता हूँ मैं 1000 की नोट बंद करता हूँ तो आपने जो काम कहा है वो ही कर रहा हूँ कर रहा हूँ आप मुझे बताईए भाईयो बेनो सबके सब लोग हाथ उपर करके ताली बजा करके बेश को बताईए बेश को बताईए ये ब्रस्टाचार खतम होना चाहिए ये पांच सो हजार लूपिये लूटने वालों का रूपिया कागज बन जाना चाहिए इसके लिए जो कस्ट होगा आप जेलेंगे मुसिबत जेलेंगे तकलीब सहन करेंगे मेरे प्यारे भाव्यों बहनों जब गाउं का व्यक्ति भी देश की इमानदारी के लिए इतना कस्ट जेलने के लिए तयार है मुझे विश्वात है हिंदुस्तान में अब बेइमानों के लिए कोई चारा नहीं बचा भाईयों बेनों मैं यह जानता हूं मेरे प्यारे भाईयों बेनों मैं जानता हूं आपको तकलीब हो रही है ऐसा नहीं है कि आपको तकलीब नहीं हो रही है आप मुझे बताइए गर मैं शादी हो बारात आने वाली हो दुमदाम से शादी करनी हो बच्चा भी शहर में थोड़ा कमाने लगा हो तो अपना भी मन करता है कि घर की दिवारों पे जरा अच्छा कलर वलर लगवाएं लगवाते हैं अगर कलर लगवाते हैं अच्छा करने के लिए लगवाते हैं लेकिन उस कलर की गंद हफ़ते दस दिन तक रहती है कि नहीं रहती है वो गलर की गंद के कान राट को निंद खराब होते एक नहीं होती है लेकिन चूकी बारात आने वाली है इसलिए हम दिवार मैंसे गंद आने के बावजुद भी अच्छे कलर करवाते एक नहीं करवाते है तकलिप होती एक नहीं होती है कोई भी काम करो भाई तकलीप तो थोड़ी बहुत होती है हाँ इरादा नेक होना चाहिए मेरे प्यारे गाजीपूर के भाईयों बहनों ये जो मैं कर रहा हूँ आप मुझे तालीब जाकर के जबाब देना ये जो मैं कर रहा हूँ देश की भलाई के लिए कर रहा हूँ देश की भलाई के लिए कर रहा हूँ गरीबों की भलाई के लिए कर रहा हूँ गाउं की भलाई के लिए कर रहा हूँ किसान की भलाई के लिए कर रहा हूँ जो राजनितिक दल बहुत परेशान है उनको चिन्ता सता रही है अब करें क्या वो नोटों की मालाएं ऐसी ऐसी मालाएं लगती थी मुंदी भी दिखती नहीं थी ऐसे ऐसे आप कभी अख़बार में पढ़ते थे किसी मद्ध प्रदेश में किसी सरकारी बाबू के घर में इंकम टेक्स वाले गए तो बिस्तर के नीचे से तीन करोड रुपिया निकला एक किसका पैसा है भाई ये गरीबों का है अग नहीं है हम तुझे बताईए भाई मैं एक एक गर में खोजने के लिए जाऊंगा तो मुझे कितने साल लगेंगे कितने साल लगेंगे बताईए और एक गर मैं देखूंगा तो वो उठा करके तीसरे गर मैं चुपा देगा तीसरे मैं करूंगा तो पहले मैं चुपा देगा करे का कि निक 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 रोगेंगे ये बेईमान लोग रास्ता खोज लें कि नहीं खोज लेंगे तो मेरे पास एक ही उपाए था एक साथ हजार और पांच सो दोनों को कागज की किद्दी में डालता मुझे बताएं ये सब बराबर के हो गए ये नहीं हो गए भाई कि गरीब अमीर सब समान हो गए ये नहीं हो गए कुछ लोगों को तकलीब हो रही है जो सामान ये इमानदार नागरिक को हो उसको जो मुसिबत हो रही है तकलीब हो रही है उसकी मुझे बरपूर पीड़ा है मेरे भाई यूबेर बहुत पीड़ा है मैं रात रात जग करके आपकी तकलीब कम हो इसके लिए जितना भी मेरे से हो सकता है मैं कर रहा हूँ करता रहूँगा लेकिन कुछ लोगों को तो जरा ज़्यादा तकलीब हो रही है ये वो लोग नहीं है एक कुछी लोग है खुद बोलते नहीं है खुद तो मुस्कराते हैं मोधी जी ने अच्छा किया फिर पीज़े से कहते हैं लोगों को अरे भड़को भड़को जाओ हो अला करो मैं आज इमानदारी के नाम पर इमानदारी के नाम पर देश की जंता को गुमराख करने वाले नेताओं से कहना चाहता हूँ आप में हिम्मत हो तो पबलिकली बताओ कि पांच सो और हजार का नोट चलना चाहिए प्रसाचार चलना चाहिए काला जल्म चलना चाहिए बेइमानी चलनी चाहिए बताओ लोगों के नाम पर गुमराख करने की बातें मत करो और मैं कॉंगरेस वालों से जड़ा विशेश पूछना चाहता हूँ वो कहते हैं जंता को तकलीब हो रही है आप तो बयान दे रहें मैं तो जंता की तकलीब को अनुभव करता हूँ खुद पीड़ा अनुभव करता हूँ और मैं उसको दूर करने के लिए भगवान ने जितनी मुझे बुद्धी दिया है शक्ती दिया है एडी चोटी का जोर लगा रहा हूँ गरीब की मदद करने के लिए लेकिन जंता की चिंता करने वाली कॉंग्रेस यह मुझे बताएं आपने तो 19 महिने आपातकाल लगा करके इमर्जंसी ला करके इस देश को जेल खाना बढ़ा दिया था हिंदुस्तान के देश के लिए मरने जीने वाले लाखों लोगों को 19 महिने ताथ आपने जेल के सलाकों के पीछे बंद कर दिया था आप कंग्रेस वालों ने हिंदुस्तान में उस जमाने में आपकी पुलीस लोगों के गर जाती थी तुम्हारा वारंट इकलने वाला है और वो बेचारा हाज पेर जोड़ता था और वो कहता था एक लाख रुपया दो वारंट नहीं निकलेगा इस देश के करोरो रुपया लोगों से जेल पूर्मेट बंद कर देंगे इस नाम से करोरो रुपया एंट लिये थे आपके नेतावने कायर करताओं ने आप आपने हिंदुस्तान के अखबारों पर ताले लगा दिये थे आपने हिम्मत करने वाले अखबारों को जेल के सलाखे के पीछे एडिटरों को डाल दिया था आपने पुरे हिंदुस्तान को जेल खना बना दिया था अरे कोई बोले भी तो भी उसको जेल के दरवाजे दिखाई दिये देते और किस काम के लिए क्या ये सारा काम आपने ब Initially चार को खतम करने के लिए किया था क्या ये आपने गरीबों की बलाई के लिए किया था देश को याद है الिहाबाद की कौर्ट ने स्रीम्बती इंद्रा गांधी को पारलामेंट मेंबर से हटा दिया कानून हटा दिया तो सिरफ और सिरफ आपके प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी की गद्धी बचाने के लिए 19 महिने आपने देश को जेल खाना बना दिया था मुझे पूछ रहो मेरे भाईयों भाईयों मेरा निरने जड़ा कड़क है और मैं जब छोटा था न तो जो गरीब लोग होते थे वो मुझे खास कहते थे कि मोधी जी चाहे जड़ा कड़क बनाना गरीब को जड़ा कड़क चाहे जड़ा अच्छी लगती है अब मुझे वो बच्पन से आदत है तो जड़ान दिरने मैंने कड़क लिया अब गरीब को तो कड़क चाहे भाती है लेकिन अमीर का मूँ भी कर जाता है ये कॉंगेस वाले आज मुझे समझा रहे हैं पाशन दे रहे हैं उनके बड़े बड़े वकील पाशन दे रहे हैं किस कानून से आपने 1000 रुपया बंद कर दिया 500 बंद कर दिया जरा मैं कॉंगेस वालों को पूछा जाता हूं कि भई जब आपकी सरकार थी तब आपने भी एक बार चमनी बंद कर दी थी कि वो चमनी बंद कर दी थी तब कौन सा कानून था जरा मुझे बताओ कि किसको पूछा था यह ठीक है कि आप चमनी से आगे चल नहीं पाते हैं कि आपने अपने बराबरी का काम किया हमने आमारी बराबरी का काम किया कि आप मुझे बताईए भायों बैनों यहां तंकवाद यह नक्षा नक्षा नक्षालवाद यह दिन राजबंदू के बम निर्दोस लोगों को मौत के घाट उतार दिया जाएं हमारे शहीद हो हमारे नवजवाद जिन्दगी के सारे सपने तो अभी बाकी हो माँ भारती के लिए बली चड़ जाएं यह आतंगवाद को पैसा कौन देता है यह नक्षालवाद के पास रुप्य कहां जाते हैं यह उग्रवाद के पास पैसा कहां जाते हैं बाहियो बैनों सीमा पार से हमारे दुश्मान वहाँ पन अकली नोटे छाप छाप करके हमारे देश में गुशेड रहे हैं मुझे बताए क्या यह दुश्मनों की चाल चलने देनी चाहिए यह दुश्मनों की चाल खतम होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए मैं मुनेताओं से सवाल पूछना चाहता हूँ आतंगवाद के खिलाब लड़ाई लड़ने के लिए नसलवाद के खिलाब लड़ाई लड़ने के लिए उग्रवाद के खिलाब लड़ने के लिए ये जाली नोटों का खातमा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए ये जाली नोटे समाप तो होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए मुझे पताईए पांसो और हजार की नोट पर अगर मैं हमला न बोलता तो ये जाली नोटे कभी खतम हो सकती थी क्या सामान ने मानवी को पता चलेगा कि कौन सी सही कौन सी नकली इसी से वो कारोबार चलाते थे और भायो भनो जब से पांसो और हजार नोटों पर हमला बोल दिया है ये परेशान है पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं पेमेंट भायो भनो कुछ अप्पाएं फेलाई जा रही है गुरुहीनी को भरकाया जाता है कि देखो तुमने तो बेटी की शादी के लिए घर मेंसे दो रुपिया पांच रुपिया पचीस रुपिया बचा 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 करके बेटी बीच साल की हुई तुमने पैसा जमा किया अब ये मोदी सारे पैसे ले गया मेरी माताएं बेने जब तक तुम्हारा ये भाई जिन्दा है मेरी माताएं जब तक तुम्हारा ये लाडला जिन्दा है आप इस्वास कीजिए आपने कड़ी महनत करके पांच पचास पांच पचास रुपिये बचा बचा करके बेटी की शादी के लिए पैसा बचाया है उस पर एक भी सरकारी अफसर आँख तक नहीं लगा पाएगा आप हिंप्लत के साथ बैंक में अपना जमा करा दीजिए अपना खाता खलवा दीजिए अरे मेरी सरकार उपर ब्याज भी देगी आपकी बच्ची की शादी में वो ब्याज भी आपके काम आएगा और मेरा इंकम टेस्क रिपाट में ऐसी माताओ बैनों को पूछेगा तक नहीं कि ये डाई लाग रुपिया आया कहां से लेकिन क्या डाई करोड़ वालों को भी छोड़ूंगा क्या बिस्तर के नीचे से रुपिये निकले क्या उनको भी छोड़ दूं क्या गनी बैग में भरे हुए थेले बरपर के रखे पैसे उनको भी छोड़ दूं क्या इन दिनों आपने देखा होगा जरा जाकर के शहरों पे देखना राक को गाड़िया निकलती हैं देखती हैं कहीं CCTV केमेरा तो नहीं है अगर CCTV केमेरा नहीं है तो चोरी छुपी से मूँपे कपड़ा बांद करके जो कुड़े कचले का धेर होता है ने उसमें जाकर के नोट ठैक करके भाग जाते हैं क्योंकि मैंने कहा है ये जो नोट ठैक ने आ रहे हैं CCTV केमेरा में वो भी अगर हास लग गए तो हिसाब तो देना ही पड़ेगा क्योंकि आपने गरीबों से लूट के लाया हुआ है ये गरीबों का पैसा है तुमने लूटा है मां लूटने नहीं दूँगा ये मैं कहके निकला हूँ भाईयो आप देखिये हम तो गंगा किनारे पर रहते हैं अमीर से अमीर आज मी भी आएगा तो फूल चड़ाएगा कोई 100 ग्राम दूट चड़ाता है तो बड़ा सुकी होगा तो एक लिटर चड़ाएगा बड़ा धनी होगा तो शहत चड़ाएगा बड़ा धनी होगा तो थोड़ा दही भी चड़ा देगा और ज्यादा से ज्यादा एकात रुपिय की पांच रुपिय का सिक्का डालेगा ऐसा कभी देखा था कि गंगा में लोगा नोटे डाल रहे नोटे पांसो की हजार की बेह रही है अरे पापियों गंगा मैं नोटे बहा करके भी आपका पाप दुलने वाला नहीं है भाईयों बेहनों मैं जानता हूँ जानता हूँ मेरे पर क्या कह बितेगी क्योंकि जिनके पांसे खजाने बड़े पड़े हैं न वो बड़े ताकतवर लोग है वो तो सरकारों को खरीद लेने की ताकते रखते हैं वो तो सरकारों को उपर से नीचे करने की ताकत रखते हैं वो अच्छों अच्छों को उनके भविश को तबाह करने की ताकत रखते हैं बड़े ताकतवर लोग हैं लेकिन मुझे बताईए मेरे देश वाजियों क्या मुझे ऐसे लोगों से डरना चाहिए पूरी ताकत से बताईए डरना चाहिए गबराना चाहिए भाग जाना चाहिए इमांदारी का रास्ता छोड़ देना चाहिए आपके आशिरवाद है मेरे प्यारे भाईयों बहनो आपके आशिरवाद है इसी लिए इतनी बड़ी लड़ाई मोन ली है मैं लेकिन मेरे प्यारे भाईयों बहनो हमारे देश का स्वभाव है आज देखा आपने जिस ट्रेन का नाम रखा है जो ट्रेन यहां से कलकते जाने वाली ट्रेन उसका नाम क्या रखा है क्या नाम रखा है आपको पता है ना इससे बड़ा इतिहास को आयाद करने का कोई सोच नहीं सकता है ट्रेन के नाम पर हमारी पुरानी विरासत हमको याद आजाएगी हमारी ताकत का परिचे हो जाएगा भाईजा शब्द वेदी ट्रेन का नाम शब्द वेदी ट्रेन का नाम महामना वरना पहले तो सब कुछ एक परिवार में ही था देश के लिए मरने मिटने वालों को कोई याद नहीं करता था भाई ये शब्द वेदी भाई यो भनो आपके लिए एक नए विकास के यूग का अउसर ले करके आया है भाई यो भनो आप से मेरी प्रार्षना है और इस गाजीपुर की जनता के माध्यम से देश के लोगों को भी मेरी प्रार्षना है ये इतना बड़ा काम है नोटे बदलने का इतना बड़ा काम है कि बोई मान लोग इसका फायदा न उठा जाए इतना बड़ा काम है कि सही लोगों को सही हक मिले तो मेरे प्यारे भाईयों भेड़ो उसमें थोड़ा समय भी लग सकता है उसमें थोड़ी तकलीब भी हो सकती है और इसलिए मेरे प्यारे भाईयों भेड़ो मेरा आप से आग रहा है कि आप स्वयम शक्रिय हो करके गाउं गाउं लोगों को धैर्य दे विस्वाद दे और मैंने कल भी कहा था आठ तारिक रात को आठ बजे भी कहा था मैंने सिरफ पचास दिन मांगे है 30 दिसंबर तक ये सारी प्रक्रिया पूरी करने के लिए 18 अठारा 20 बिस गंते हमारे बैंक के लोग काम कर रहे है भाई छुट्टियां खतम करके काम कर रहे है गर में मार बहन कोई बिमार हो तो भी बैंक में काम कर रहे है अरे कॉंग्रेस वालों ने तो अपनी खुर्षी के लिए 19 महें देश को जेल खाना बना दिया था मैंने तो गरीबों की खुशी के लिए पचास दिन थोड़ी सी तकलीब जेलने के लिए प्राबसदा की है आप अब करेंगे मेरी मदद करेंगे देश की मदद करेंगे गरीबों की मदद करोगे इमानदारी की मदद करोगे अरे जिस देश के गाउन का लोग एक्टी भी इमान दारी के इतना कस्व जिलता हो तो मुझे भी स्वास है मेरे प्यारे भाईयो बहनो मेरे देश में अब बेमानों के दिन खत्म होके रहेंगे खत्म होके रहेंगे एक बार भाईयो बहनो आप सब खड़े हो करके तालियों के गड़डार के साथ मुझे आशिरवाद दीजिए इस पवित्र काम के लिए पालियों के गड़़ाड के साथ इस पवित्र काम के लिए मुझे आशिरवाद दीजिए आपके तालिया बंद नहीं होनी चाहिए आपका आशिरवाद बना रहना चाहिए भाइयो भोड़ो एक इमानदारी का एक महायग्य मैंने शुरू किया है आपके आसिरबाद आपके आसिरबाद पुरा देश देखा है ये टीवी वाले आपकी तालियों की गडगडाहाच पुरे हिंदोस्तान को सुना रहे हैं ये आपके आशिरवाद पुरा देश देखा है हिंदुस्तान का पुर्वान चल मेरे देश वासियों देखिए ये गरीबों की अमीरी देखिए मेरे देश वासियों ये गरीबों की अमीरी देखिए ये वो भूमी है जहां से पंडित तहरू के सामने कहा गया था कि गोबर मैंसे ये हून निकाल करके दो करके खाना पड़ रहा है ऐसे गरीब इलाके के लोग इमानदारी के उस्सों में आशिरवाद दे रहे हैं गरीब हम देश को पता चले जूट फ्रलाने वालों को पता चले इमानदारी के उस्सों में रुकावटे डानने वालों को पता चले ये लड़ाई है इमानदारी के लिए है ये लड़ाई है देश को बे इमानी से खत्म करने के लिए लड़ाई है आईए आईए मुझे आशिरवाद सिर्वाद दीजिए मा घंगा को याद करके आशिरवाद दीजिए ताली ओविडियों के गडगड़ा हाड चाह बात बहुत बहुत धनवाद आपका बहुत धनवाद कि भारत मता की अब धन्य बाद अवरा भार प्रकुट करने के लिए अपने यसस्वी जिला ध्यक्ष श्रीभानु प्रताप शिंग जी को मैं अधियंत आदर के साथ बुलाता हूं स्रीमान भानु प्रताप सिंग जी इसे परिवतन यात्रा में अपने देश के यसस्वी प्रधानमंत्री परम आधर्णिय नरेंदर जी मोधी आपके चरणों में भारती जंता पार्टी और जन्पत गाजीपूर के समस्त नागरिक आपका हाधी कभिनन्दन और सागत गाजीपूर की सहधी धर्ति पे कर रहे हैं मंच पे हमारे सभी मंचासीन केंद्रिय मंत्रिगर भारती जंता पार्टी के सभी बिढ़ायकर और सभी मंचासीन लोगों का हाधीक स्वागत अभी ननन करते हुए आप प्रधानमंत्री मोधी को आप सुन रहे थे हैं उन्होंने कहा कि मुझे मालूम है कि कुछ लोगो अब तकलीफ हो रही है बेवानों के लिए कोई चारा ही नहीं बचा है अब बहुत कड़ा फैसला लिया है कड़क चाय बनाया करता था और कड़क फैसलाब लिया है मुझे आदत असल में वही पड़ी है रचाचार खत्म करने का वादा किया था प्रधानमंत्रिया कहना और पर उसी वादे को मैं निभाने की कोशिश कर रहा हूं आप से जो वादा किया था उसे में निभा रहा हूं। प्रधार मंत्री मूदी का कहना है, काजिपूर पहुचे हैं प्रधार मंत्री मूदी, नोट बंदी पर 50 दिन के तकलीफ है ये, यकीन चताते हुए प्रधार मंत्री मूदी और इसके बाद सब कुछ सामाने हो जाएगा, देश में बेइमानों के दिन खत्म करके रहेंगे, कह सके रहें, नोट बंदी पर 50 दिन की तकलीफ हैसल में ये, पहले नोट की मालाओं से सिर नहीं दिखता था, प्रधार मंत्री का कहना है, मुझे मालूम है कि आपको तकलीफ हो रही है, आपके तकलीफ को मैं समझता हूँ, लेकिन इस तकलीफ के साथ साथ मैं आपकी कद्र भ खेल खत्म हुआ, संबोधन में अपने ये भी कहा प्रधार मंत्री मोदी ने, और जो वायदा मैंने आपसे किया, मैं वो निभा रहा हूँ, प्रधार मंत्री मोदी, रैली को संबोधित करते हुए बोर रहे थे, पहुचपुरी भाषा में अपने भाषां का आगास करते उन्होंने उन लोगों की तरफ भी इशारा किया, जो कालाधन रखे हुए हैं, अब क्या दिया है कि किसी भी तरीके से उनको बक्षा नहीं जाएगा, बेहद रोचक अंदाज में प्रधार मंत्री मोदी मुखातिब हुए काजित्पुर की जिरता से और अपने अनुभाव और अपनी बातों को शेयर करते हुए, ये बताते हुए कि वो कितनी फिक्र करते हैं देश को